स्वरगी श्रीमत माराज मादराउजी सिंध्या के दुखत दिहान के बाद उनके चरंजीव जी उत्राज सिंध्य हमारी पार्टी में आए नौजवान थे आज भी नौजवान है मुझसे जो ग्वालियर में पूछा गया कि इनके बारे में कुछ कहिए मैंने का हीरा है तराशा जाएगा चमकेगा हमने चमकाया भी लेकिन चमकने के बाद वो पिछले लोग सब्भा चुनाओं में रगबी शिंग रुसल्ला के बेटे से क्या चुना हार गए कि उनका बिल्कुल मन बैट गया अरे हमने कहा दिग विजय सिंग भी हार गए इसे कौन बड़ी बात थी लेकिन योद्धा वो होता है जो हार के भी फिल लड़ाई चालू कर देता है वो क्या यह उता होता है जो जिन से हारा उन्हीं से जाके मिल जाए जिसको उम्मीद थी जो तरह सिंद्या जिन से हारे वे उसी पार्टी में चले गए हमें उनसे उम्मीद नहीं थी और आज आप हालत उनकी देख रहे हो क्या हो रहा है वो मान सम्मान जो कॉंग्रेस ने दिया राजीव जी ने दिया इंद्रा जी ने दिया सोनिया जी ने दिया राहूल प्रियंका जी ने दिया ये भाजपा के नेता कहीं देने वाले नहीं इतना मैं पताए देता है अरे हम उनको महराज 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 करते थे भाजपा ने उनको महराज से भाई साब बना दिया साथियों मैं आज आप से इतना कहना चाहता हूँ कमला जी मैंने अशोग नगर में इतनी बड़ी सभा कभी नहीं देती बहुत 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 आधाई और कॉंग्रेस बार्टी और भाजबा में केवल एक अंतर कॉंग्रेस सरकार जब आती है तो जमीने बाड़ती है गरीब और किसानों को लुटाती है और जब भाजपा आती है तो लूटती है गरीबों की जमीनों पर कप्चा कराती है और एक इहां का विधायक उसके बारे में माननी कमला जी जादा आपको बताएंगे अदभूत है भाई कितना वहरुपिया भेश बदलता है वह जानता है और यहां इसा उनर की जनता जानती है इनोंने और एक मंत्री मुंगावली के मुझे बताया कि पीएची के मंत्री है उन मंत्री के खुद के गाव में तीन किलो मीटर से जाके अभी टैंकर से पानी आ रहा इतना काम किया है उनका काम केवल यह है कि अशोग नगर में जमीन हड़पो कई मंदिर की जमीन हड़पो कई सरकारी जमीन हड़पो और कॉलोनी काटो एक एक कहसे आप किताब करेगी कॉंग्रेस पार्टी अगर सरकार में आ गई तो गरीबों की जमीन धरपने वालों के खिलाफ कारवाई की जाएगी और उनको बक्सा नहीं जाएगा अब आपसे यही प्रात्ना है कि तीनों सीटों पर और तीनों सीटों के आज पास भी गुना रागोगर चाचोड़ा बमोरी गोलाराश और इधर कुरवाई बीना इन सब पर आपको कॉंग्रेस बिताना है क्योंकि तो इसलिए मैं आपसे इतने ही कहना चाहता हूँ कि लडाई अमीर और गरीब की है यह लडाई उनकी है जनोंने दलाली करके अरब पती बन गए खरब पती बन गए बड़े बड़े लोग आदमी गरीब आदमी गरीब होता चला गया और अमीर अमीर सोते चले गए यह लड में हम आप सबका सहयोग और मदद चाहते हैं मैं अब इतना ही समाप करते हुए कमन लाजी को धन्यवाद दिन यह उमेश ना यह राजेश और उमेश दोलो भाई बड़े बड़े हमारे साती है राजेश तो उमेश तो बच्चा है लेकिन उने वे खुब अच्छा काम किया अच्छी कॉलिज वालिज खोल दी है बड़ी आज़ा ठीक है जिसलिए मैं कमनलाज जी से यही प्रात्ना करूं कि आने वाले समय में आप मध्यप्रदेश की जनता को आपने जो दिया है वो तो देते ही रहेंगे और आगे क्या देंगे उसका विवरन करें आपको मैं आमन्तित करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की आदनी कमलना जी मध्यप्रदेश में विधान सभा चुनाव के पूर्व नेताओं ने एक दूसरे पर तीक्षन टिपणिया करने का कोई मौका नहीं छोड़ा है शुक्रवार को पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने अशोकनकर में जोतिरादित्य सिंधिया पर कठोर टिपणिया की वे यहां कॉंग्रेस की संविधान बचाओ सभा को संबोधित कर रहे थे जिसमें कमलनाथ और दिग्विजय सिंह भी शामिल थे सभा में दिग्विजय सिंह ने सिंधिया पर कहा की महाराज माधवराव सिंधिया के निधन के बाद उनके चिरंजीवी जोतिरादित्य सिंधिया हमारी पार्टी में शामिल हुए वे युवा थे और आज भी युवा है मैंने ग्वालियर में पूछा गया कि मैंने कहा वह एक मूदा है जिसे सवार ना होगा वह चमकेगा और हमने उसे वाकई चमकाया लेकिन चमकने के बाद उन्होंने पिछले लोक सभाचुनाव में रगुवीर सिंह रुसल्ला के बेटे केपी यादव से हार का सामना किया जिसके परिणामस्वरूप उनका मन तूट गया आएक मैंने कहा कि दिगविजय सिंह भी हारे थे क्या बड़ी बात है योध्धा वह होता है जो हार कर भी लड़ने के लिए तयार हो जाएं योध्धा वह नहीं होता है जो दुश्मन से हार कर उसके साथ मिल जाएं किसको उम्मीद थी कि जोतिरादित्य सिंधिया जिससे हारे थे वही पार्टी में चले जाएंगे हमें भी यह उम्मीद नहीं थी जो सम्मान कॉंग्रेस ने दिया राजीव गांधी, इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी और राहुल गांधी ने दिया लेकिन भाजपा के नेता कहीं सम्मान नहीं दिया हम लोग उन्हें महाराज महाराज कहते थे लेकिन भाजपा ने उन्हें भाई साहब बना दिया कॉंग्रेस गरीबों की भूमी बनाती है जबकि भाजपा उनकी भूमी पर कबजा कर लेती है। यहां की कमलनात जी आपको विधायत के बारे में बताएंगे यहां अद्भुत है। वह कितना रुख बदलता है यह वही जानता है या फिर यहां की जनता जानती है। पी-एची मंतरी के गाउं में टैंकर से पानी लाया जा रहा है। उन्होंने राज्यमंत्री मंत्री ब्रिजेंद्र सिंह यादव पर भी हमला बोला और कहा कि वह पी-एची मंत्री हैं, लेकिन उनके गाउं में तीन किलोमीटर दूर से टैंकर से पानी लाया जा रहा है। यहां उन्होंने काम किया है। यहां लड़ाई अमीर और गरीब की है। गरीब आदमी गरीब होता चला गया है और अमीर आदमी अमीर होता चला गया है। इस लड़ाई में हमें सभी का सहयोग चाहिए।